मित्रों नमस्कार, मैं जगदीश हीरा साहू और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल।
हमारे YouTube चैनल को लाइक, शेयर और SCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें।
आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको चिन्हारी पोर्टल पर पंजीयन करना सिखाऊंगा। संस्कृति विभाग का स्पष्ट निर्देश है कि जो मानस मंडली, जो लोक कलाकार दल, साहित्यकार, चित्रकार, मूर्तिकार चिन्हारी पोर्टल में पंजीकृत रहेंगे, उन्हीं को संस्कृति विभाग के द्वारा जारी योजना का लाभ मिलेगा। तो आइए हम देखते हैं चिन्हारी पोर्टल में पंजीयन कैसे करें। इससे पहले यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो SCRIBE जरूर करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारे आने वाली वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपको मिल सके। तो आइए देखते हैं चिन्हारी पोर्टल में पंजीयन कैसे करें। सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र में जाना है और क्रोम ब्राउज़र के सर्च बार में आपको टाइप करना है चिन्हारी पोर्टल। चूँकि हमने सर्च किया था इसलिए पहले से दिख रहा है। चिन्हारी पोर्टल सर्च टाइप करने के पश्चात क्लिक करना है। क्लिक करने के पश्चात आपको जो पहले क्रम में C G culture dot in link दिखेगा उसमें आपको टच करना है। जैसे आप इस लिंक को स्पर्श करेंगे एक नया पेज खुलकर आएगा। इस पे राइट साइड ऊपर की तरफ लैंग्वेज है। लैंग्वेज को जैसे ही हम टच करेंगे हिंदी और इंग्लिश का ऑप्शन है, हम हिंदी को चयन कर लेंगे। चयन करने के पश्चात एक नया फॉर्म हमारे सामने है। अब इसको हम आसानी से समझ सकते हैं। अब हम चूंकि चिन्हारी पंजीयन करेंगे तो चिन्हारी पंजीयनकरण फॉर्म में क्लिक करेंगे और जैसे ही क्लिक करेंगे एक नया पेज खुलेगा। कलाकार का प्रकार, कलाकार का प्रकार, कलाकार, मूर्ति कला, चित्रकला, साहित्यकार, ये सब ऑप्शन है। चूंकि हम मानस मंडली का कर रहे हैं इसलिए कलाकार को चयन करेंगे। इसके पश्चात एक नया पेज खुल जाएगा। अब हम इस पूरे डिटेल को क्रम से भरते जाएंगे। संस्था ऑब्लिक कलाकार का नाम, तो चलिए हम लिख देते हैं संस्था ऑब्लिक कलाकार का नाम। हमने पहले से पूरा डिटेल लिख के रखा है। संस्था का नाम राम के दीवाना संस्था के नाम के पश्चात वहीं लिख देंगे संस्था के मुखिया का नाम। इसके पश्चात कलाकार दल द्वारा अभ्यास स्थल की जानकारी देवें, अर्थात इसमें हम जहां अभ्यास करते हैं या अपना पता लिखेंगे। चलिए लिख लेते हैं। इस पते को हम कॉपी कर लेंगे, सेलेक्ट ऑल, ताकि और आगे जब पता हमको लिखना हो तो आसानी से हम इसको लिख लें। सदस्यों की संख्या, जितने सदस्य रहेंगे एक दो तीन चार पाँच दस हम लिखेंगे। इसमें पाँच सदस्य हैं तो हमने पाँच लिखा। अभी जो एकल था वो एकाधिक हो गया। अब हम आते हैं, यदि संस्था सोसाइटी द्वारा पंजीकृत है तो यहाँ पंजीयन डालना है, नहीं है तो हम अगले क्रम में आते हैं। विधा चुनिए। विधा में बहुत सारे विधा हैं, इसमें से हम कर रहे हैं मानस मंडली का। तो नीचे आएंगे स्किप करके और हमको मिलेगा अन्य मानस मंडली, इसमें हम क्लिक करेंगे। इसके पश्चात स्थायी पता, हमने जो ऊपर लिखा था उसको हमने कॉपी करके रखा था, उसको पेस्ट कर देंगे। इसके पश्चात जिला, जिला है बेमेतरा। फोन नंबर लिखेंगे हम, मेल आईडी लिखेंगे, अतिरिक्त मोबाइल संख्या, दूसरी मोबाइल संख्या लिखेंगे। यदि नहीं है तो हम पहले जो लिखे हैं उसी को डाल सकते हैं।
इसके पश्चात संस्था का पैन कार्ड, यदि संस्था का पैन कार्ड है तो संस्था का डालेंगे, नहीं है तो हम मुखिया का पैन कार्ड नंबर डाल देंगे। अनुभव, कितने वर्षों से गा रहे हैं ये हम डालेंगे। इनका है तीस वर्ष। सक्रियता का वर्ष स्किप करके ऊपर जाएंगे तो ये हमको दिखेगा, ये है उन्नीस सौ तिरानवे से। कार्यक्रम की प्रस्तुति कहाँ दिए, जिला स्तर, राज्य स्तर, वो हम लिखेंगे। तो इनकी प्रस्तुति है जिला स्तर पर, तो हम लिख देंगे जिला स्तरीय। प्रकाशन सम्मान की प्राप्ति, इसमें जो आपको सम्मान मिला है वो सब की जानकारी आप लिख सकते हैं। इन्होंने जो प्रस्तुति दिया जिला स्तरीय, तो जिला स्तरीय सम्मान। अन्य विशेष उपलब्धि आपके पास और जो है वो हम टाइप कर देंगे। इसके बाद आधार नंबर, मुखिया का आधार नंबर डालेंगे। वीडियो लंबा जरूर होगा, लेकिन आपको चिन्हारी पोर्टल में पूरा पूरा पंजीयन कैसे करना है ये इससे सीखने को मिलेगा, तो बिना स्किप किए देखते रहिए। आप इसको देख के भरें और जहाँ समस्या होती है फिर से रिवर्स करके देख सकते हैं और सीख सकते हैं। तो आइए इसके पश्चात हम उपलब्धि अपलोड करें। हमको ध्यान रखना है जो हम पीडीएफ डालेंगे वो पाँच एमबी से ज़्यादा ना हो, तो हमने पहले से पीडीएफ बना के रखा है उपलब्धि का। तो चलिए देखते हैं। जाएंगे फाइल में और फाइल मैनेजर में हमने जो बनाया था कैम स्कैनर से पीडीएफ, तो स्किप करके आगे आते हैं और जहां हमने लिखा है भिलौनी, ये उनका पीडीएफ ऐड हो गया। इसके पश्चात कलाकार की तस्वीर, हमको कलाकार की तस्वीर डालने से पहले ध्यान रखना है 300 केबी से ज़्यादा ना हो। जब हम फोटो क्लिक करते हैं तो वो एक जीबी दो जीबी का होता है, तो उसको हमको कंप्रेस करके 300 केबी के नीचे लाना है। तो हमने ये फोटो बना के रखा है, ये हम देख लेते हैं। ये हमने रखा है क्यू रेडियो स्लाइड में, ये है मुखिया का फोटो। इसके पश्चात हम सभी सदस्यों का डिटेल यहाँ ज-, दर्ज करेंगे, सबका नाम, मेल है या फीमेल है, तो चूंकि मेल है इसलिए हमको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, फीमेल है तो लिखना पड़ेगा। इसके पश्चात दूसरा नाम एंट्री कर लेते हैं, मेल है। हम सारी चीज़ें मोबाइल से ही करना सिखा रहे हैं, इसके लिए लैपटॉप आदि की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी, चूँकि मोबाइल सबके पास होता है। अगला नाम लिख लेंगे चौथा। हमने नाम लिख लिया। अब ऊपर में हमने पता को पेस्ट कॉपी करके रखा था, अब यहाँ एड्रेस में हम पेस्ट कर देंगे, क्योंकि सभी एक ही गांव से हैं तो हम उसको सब में पेस्ट कर देंगे। ग्राम भिलौनी, पूरा डिटेल इसमें लिखा है। तो ये सुविधा है कि पहले हमने जो कॉपी करके रखा था वो काम आ जाएगा। इसमें अब देखिए जितने सदस्यों का नाम है उनके सामने इंटर कॉन्टैक्ट है, तो सबका अलग अलग मोबाइल है तो सबका नंबर डाल देंगे। यदि सभी का मोबाइल नंबर नहीं है तो हम जो मोबाइल नंबर एक लिखे थे मुखिया का उसी को डाल देंगे। इसको ब्लैंक यदि छोड़ेंगे तो आपका ये फॉर्म सबमिट नहीं होगा, ये विशेष ध्यान रखना है। तो सभी के सामने मोबाइल नंबर अनिवार्य रूप से डालना है, पता अनिवार्य रूप से डालना है और जितने सदस्यों का क्रम हमने ऊपर चयन किया था वो लिखना है। इस प्रकार हमने ये सबका मोबाइल नंबर डाल लिया। अब आते हैं सुरक्षित करते हैं। जैसे हम सुरक्षित का बटन क्लिक करेंगे यहाँ चूज आर्टिस्ट आएगा और इसको ओके करेंगे तो ये पहले वाले फॉर्म में ले जाएगा। आपको चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है कि हमने जो भरा था वो कहाँ है। आप पुनः चिन्हारी पंजीकरण फॉर्म को खोलिए और जब इसको क्लिक करेंगे तो आपका पूरा डिटेल पहले से भरा, भरा हुआ रहेगा। इससे पुनः हमको एक बार उपलब्धि को अपलोड करना है जो हमने पहले से बना के रखा था, और ये है फाइल मैनेजर में, केम स्कैनर में। आप ध्यान रखिए ये सब फाइल पहले से बना के रखिए तो सुविधा होगी। इसके पश्चात कलाकार की तस्वीर। ये हमने बनाया था क्यू रेड्यूस लाइट में। ये हमने पूरा भर लिया। आप एक बार पुनः चेक कर सकते हैं हमने जो भरा है वो सही है कि नहीं है। और पूरा देखने के पश्चात जब हम संतुष्ट हो जाएं कि सभी जानकारियां सही हैं तो सुरक्षित बटन पर क्लिक करेंगे और जैसे ही सुरक्षित पर क्लिक करेंगे हमको टोकन नंबर वाला एक पेज मिल जाएगा, अर्थात हमारा जो आवेदन फॉर्म सबमिट हो गया। इसको हम स्क्रीनशॉट कर लेंगे और इस टोकन नंबर को हम पेन से जहां हमने डिटेल लिया था वहां लिख देंगे ताकि हमको और आगे की प्रक्रिया के लिए सुविधा हो। टोकन नंबर से ही आपको पंजीयन नंबर मिलेगा। तो चलिए हम इस टोकन नंबर को लिख लेते हैं। हमने टोकन नंबर लिख लिया। अब ओके पर क्लिक करें। अब हमको देखना है कि हमारे जो फॉर्म हमने भरा उसकी स्थिति क्या है। तो नीचे आएंगे और देखिए अपना आवेदन खोजें। अपना आवेदन खोजें में जैसे क्लिक करेंगे टोकन नंबर भरे आएगा। तो आप टोकन नंबर भरे में जो टोकन नंबर लिखे थे उसको इसमें भर देंगे। तो हमने लिखा था वो टोकन नंबर हम डाल देंगे। और टोकन नंबर डालने के पश्चात कलाकार का नाम भरने की जरूरत नहीं, दोनों में से एक भरना है। और हम आ जाएंगे जानकारी देखें। जैसे जानकारी देखें में क्लिक करेंगे हमारा जो फॉर्म है वो आ जाएगा। अब इस पे देखिए ये आया राम के दीवाना मानस परिवार भिलौनी। ये हम साइड स्किप करेंगे, मोबाइल को लैंडस्केप में ले आएंगे तो ये पूरा एक साथ आ जाएगा। हम अपनी सुविधा के लिए इनका स्क्रीनशॉट करके रखेंगे ताकि देखिए यहाँ लिखा रहा है पेंडिंग में नीले कलर में। जब संस्कृति विभाग से अप्रूव करेंगे तो ये हरा हो जाएगा। इसको स्क्रीनशॉट करके रख लेते हैं। इस प्रकार आज की इस वीडियो में हमने देखा चिन्हारी पोर्टल पर अपनी मंडलियों का पंजीयन कैसे करें। मित्रों, टोकन नंबर मिलने के पश्चात तीन से पाँच कार्य दिवस में आपको चिन्हारी पोर्टल में संस्कृति विभाग द्वारा पंजीयन नंबर प्रदान कर दिया जाता है। आपके आवेदन को अप्रूव्ड कर दिया जाता है। आइए हम अपने टोकन नंबर से पंजीयन नंबर कैसे प्राप्त करेंगे ये देखते हैं। तो हम पुनः क्रोम ब्राउज़र में जाएंगे और क्रोम ब्राउज़र में हम सर्च बार में चिन्हारी पोर्टल टाइप करेंगे। चिन्हारी पोर्टल सर्च करने पर पहला जो लिंक है उसे हम क्लिक करेंगे और पुनः दाहिने तरफ जो लैंग्वेज है उसको हम हिंदी कर लेंगे। इसके पश्चात हम आएंगे अपना आवेदन खोजें। अपना आवेदन खोजें को क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे इसमें टोकन नंबर भरें आ जाएगा। इस टोकन नंबर में हम जो टोकन नंबर प्राप्त हुआ है उसे भरेंगे। टोकन नंबर भरने के पश्चात जानकारी देखें, जानकारी देखें में क्लिक करेंगे और जैसे ही जानकारी देखें में क्लिक करेंगे हमें अपना registration नंबर दिख जाएगा। मोबाइल को लैंडस्केप करें, ऊपर की ओर स्किप करें, आपको दिखेगा स्टेटस में अप्रूव्ड और हमारी जो मंडली है वो चिन्हारी पोर्टल में पंजीकृत हो चुकी है। इस प्रकार हम अपने लोक कला दल का, मानस मंडली का, साहित्यकार का चिन्हारी पोर्टल में पंजीयन आसानी से कर सकते हैं। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और SHARE जरूर करें ताकि हमारे छत्तीसगढ़ के सभी कलाकार, मानस मंडली, साहित्यकार, चित्रकार, सभी विभिन्न विधाओं के लोगों तक यह वीडियो पहुंच सके और स्वयं पंजीयन करके अपना पैसा बचा सके। आने वाले वीडियो में पुनः एक नई जानकारी के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।